Hello student, myself Dinesh Kumar Yadav. और देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, that is area vector and electric flux. तो बात करते हैं सबसे पहले Area Vector पे। तो देखिए Area Vector क्या होता है। The vector of a plane surface whose magnitude is the area of the figure and whose direction is outward perpendicular to the figure. तो देखिए एरिया जो है वो वैसे तो आप पढ़ते आए होंगे कि जो एरिया है वो वैसे तो एक स्केलर क्वांटिटी है, बट अभी physics में हम क्या करेंगे, जो एरिया है उसको वेक्टर क्वांटिटी कंसिडर करके चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर कोई क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटी है तो उस वेक्टर क्वांटिटी की कोई स्पेसिफिक डायरेक्शन होना भी ज़रूरी है, ठीक है। तो इसके लिए क्या करेंगे भाई, डायरेक्शन के लिए हम क्या करते हैं, डायरेक्शन के लिए अगर हमारे पास कोई भी वेक्टर है तो उसकी जो डायरेक्शन है वो आउटवर्ड परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। वो जो आपका फिगर है, जो आपका भाई जो भी आपका एरिया है उस एरिया के आउटवर्ड परपेंडिकुलर होगी उसकी डायरेक्शन, ठीक है। और जो मैग्नीट्यूड होगा वो मैग्नीट्यूड क्या होगा, जो आपका एरिया है, ठीक है, वो एरिया उसका मैग्नीट्यूड हो जाएगा और डायरेक्शन हम आउटवर्ड परपेंडिकुलर डायरेक्शन में देंगे, ठीक है। सपोज ये आपके पास कोई प्लेन एरिया है, ठीक है, ये आपके पास कोई प्लेन एरिया है, ठीक है, तो इसका एरिया अगर एस है तो हम क्या लिख सकते हैं, हम इसको एस वेक्टर लिख सकते हैं, ठीक है, एस वेक्टर लिख सकते हैं। और इस एस वेक्टर में क्या होगा, इसका जो मैग्नीट्यूड होगा वो कितना होगा, वो तो एस होगा, मैग्नीट्यूड हो गया एस जो कि सरफेस एरिया हो गया, लेंथ इनटू ब्रेथ। और जो डायरेक्शन है वो ये जो सरफेस है इस सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड डायरेक्शन होगी, ठीक है, बिल्कुल परपेंडिकुलर बाहर की तरफ, ठीक है। तो अगर ये सरफेस ऐसे है तो इसके ऐसे परपेंडिकुलर आउटवर्ड डायरेक्शन में जो है इसकी डायरेक्शन होगी। तो डायरेक्शन के लिए यहाँ पर हम यूज़ करेंगे यूनिट वेक्टर, ठीक है, डायरेक्शन के लिए यहाँ पर हम यूज़ करेंगे यूनिट वेक्टर। तो हम क्या लिख सकते हैं, हम इस एरिया को लिख सकते हैं कि भाई एक तो यूनिट वेक्टर जो कि डायरेक्शन को शो करेगा और इसका मैग्नीट्यूड जो कि होगा एस। तो हम इस एस यून Area Vector को क्या लिख सकते हैं, unit vector N into magnitude of this vector that is S, ठीक है। अब देखिए प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम यहाँ पर ये होती है कि अगर हमारे पास कोई सरफेस जो कि स्पेरिकल है, अगर एक पूरी सरफेस है जो कि स्पेरिकल है, तो स्पेरिकल सरफेस के केस में अगर आपको Area Vector रिप्रेजेंट करना है तो क्या होगा कि हर पॉइंट के ऊपर भाई सरफेस से आउटवर्ड तो आप ड्रॉ करोगे तो इस पॉइंट पर यहाँ होगा, इस पॉइंट पर यहाँ होगा, हर पॉइंट के ऊपर जो Area Vector है उसकी डायरेक्शन अलग अलग होगी। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए हम क्या करेंगे कि ये जो सरफेस है इसको हम बहुत ही छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे, ठीक है। तो अगर आपकी ये जो सरफेस है ये इनफाइनाइटली स्मॉल सरफेस है, ठीक है, ये जो सरफेस है इसको अगर आप यहाँ पर भाई थोड़ा सा अगर आप इसको काट लेते हो, ठीक है, बहुत ही स्मॉल टुकड़ों के अंदर, तो जो एक टुकड़ा है वो आपको इस तरह का दिखाई देगा और ये ऑलमोस्ट एक प्लेन सरफेस की तरह ट्रीट करेगा, ठीक है, ऑलमोस्ट एक प्लेन सरफेस की तरह ट्रीट करेगा और इसका जो Area Vector है वो सरफेस के ऐसे परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है, और जो इसका एरिया है वो डीएस हो जाएगा। तो इस केस में ये जो डीएस वेक्टर है हमारा ds area vector है, ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा जो डायरेक्शन है इसकी, ठीक है, जो कि यूनिट वेक्टर से हम रिप्रेजेंट करेंगे, और मल्टीप्लाई बाय इट्स मैग्नीट्यूड, इसका मैग्नीट्यूड कितना है ds। तो इस तरीके से हम किसी भी Area Vector को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। So this is area vector. तो यहाँ पर जैसे ये मैंने कोई सरफेस एरिया कंसिडर किया हुआ है, that is del S. तो ये जो सरफेस एरिया है, इस सरफेस एरिया की जो डायरेक्शन है वो यूनिट वेक्टर यहाँ पर शो कर रहा है। So area element vector del S at any point on a close surface can be written as del S is equals to n cap into del S. तो यहाँ पर जो डेल एस है वो हमारा Area Vector हो गया, जो यूनिट, अ, वेक्टर एन है ये जो है डायरेक्शन के लिए यहाँ पर हो गया हमारा यूनिट वेक्टर, और जो डेल एस है वो इस एरिया का मैग्नीट्यूड हो गया, इसका सरफेस एरिया हो गया टोटल, ठीक है। So del S is the magnitude of area element and n is the unit vector in the direction outward perpendicular, ठीक है। अब ये जो यूनिट वेक्टर है, ठीक है, ये जो Area Vector है इसकी जो डायरेक्शन है वो हमेशा सरफेस के आउटवर्ड होगी और परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। इनवर्ड भी हम ले सकते हैं, बट, अ, भाई कन्वेक्शन के लिए यहाँ पर अब, अ, जो है हम इसको physics में आउटवर्ड ही लेते हैं, ठीक है। जो सरफेस है सरफेस से आउटवर्ड परपेंडिकुलर डायरेक्शन के अंदर लेते हैं, ओके। अ, सो ये हम हो गया हमारा Area Vector. तो इस तरीके से जो एरिया है उसको हम एज ए वेक्टर ट्रीट करके चलेंगे यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं हम, अ, Electric Flux की। So electric flux, electric flux क्या होता है? Electric flux is the number of electric field line passing through an area. कि किसी एरिया से जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास होती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसके जो मेजर होता है उसको हम बोलते हैं electric flux. So electric flux is the number of electric field line passing through an area, ठीक है। तो पीछे जब हम एरिया की बात कर रहे थे, Area Vector की बात कर रहे थे, तो अगर किसी एरिया में जितनी number of lines electric field lines pass हो रही है, ठीक है, कि अगर भाई आपके पास एक एरिया है, ठीक है, सपोज आपके पास, अ, कोई एरिया है और इस एरिया के पास अगर आप कोई चार्ज रखते हो, ठीक है, अगर इस एरिया के पास आप कोई चार्ज रखते हो तो ये जो चार्ज है, इस चार्ज के कारण कुछ फील्ड लाइंस इसमें से गुजरेगी, कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इसमें से गुजरेगी। तो जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इसमें से गुजरेगी उसको हम क्या कहेंगे, जितनी फील्ड लाइंस यहाँ पर गुजरेंगे उन फील्ड लाइंस को हम कहेंगे यहाँ पर Electric Flux, ठीक है। Electric Flux जो होता है उसको जनरली हम रिप्रेजेंट करते हैं फाई लेटर से या फिर फाई ई से रिप्रेजेंट कर देते हैं, and E for is electric flux, ठीक है। सो फाई या फिर फाई ई से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। और देखिए जो फ्लक्स है वो क्या होता है, तो, अ, भाई अगर आपके पास ये कोई एरिया रखा है, ठीक है, तो हमें जो है फ्लक्स को मेज़र करना है। तो फ्लक्स को मेज़र करने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले देखिए इसमें से जो फील्ड लाइंस गुजरती है वो किन चीज़ों पर डिपेंड करती है, ठीक है। तो सबसे पहले वो डिपेंड करती है इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड का जो आपका मैग्नीट्यूड है, ठीक है। सपोज भाई जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड है, जैसे यहाँ पर इसमें से तीन इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस गुजर रही है, ठीक है। फिर अब ऐसा भी हो सकता है कि इसी एरिया में से सेम, भाई इसी एरिया में से कितनी यहाँ पर, इसी एरिया में से यहाँ पर छः इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन गुजरे, ऐसा भी हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि इसी ही एरिया में से यहाँ पर और ज़्यादा फील्ड लाइंस गुजरे, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पर जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड की यहाँ पर इंटेंसिटी है, ठीक है, जितना इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड है, जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस यहाँ पर है, उतना ही ज़्यादा फ्लक्स इसमें से पास होगा, ठीक है। क्लियर है ना भाई। देखिए यहाँ पर तीन है इसका फ्लक्स, इसका फ्लक्स यहाँ पर फाइव है, इसका फ्लक्स यहाँ पर थ्री थ्री सिक्स सेवन, यहाँ पर इसका फ्लक्स सेवन है। तो जितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, यहाँ पर कम है इलेक्ट्रिक फील्ड, यहाँ पर और कम है, तो जितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड होगी उतना ही ज़्यादा फ्लक्स होगा। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा फ्लक्स है, ठीक है, जो फ्लक्स है वो प्रोपोर्शनल होता है इलेक्ट्रिक फील्ड के, ठीक है। अब ये जो एरिया है इसको हम स्मॉल एरिया मान लेते हैं, ठीक है, तो इसका जो फ्लक्स है वो भी काफ़ी कम हो गया, तो उस फ्लक्स को हम क्या मान लेंगे, डी फाइव मान लेंगे, ठीक है। This is area D S, this is area D S और ये इलेक्ट्रिक फील्ड है यहाँ पर। तो जो फ्लक्स होता है वो प्रोपोर्शनल होता है magnitude of electric field intensity की। जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है उसका मैग्नीट्यूड कितना है, कितनी ज़्यादा यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड है आपकी, ठीक है, कितना ज़्यादा चार्ज रखा हुआ है, तो इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अच्छा, फिर और किस चीज़ पर डिपेंड करता है, और ये डिपेंड करता है कि भाई जैसे ये आपकी कुछ फील्ड लाइंस मैंने यहाँ पर बनाई है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस यहाँ पर बनाई है, ठीक है, तो ये यहाँ पर कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है। अब इसके अंदर जो एरिया रखा होगा, ठीक है, एक तो भाई मान लो यहाँ पर ये एरिया रखा हुआ है, ठीक है, एक यहाँ पर ये एरिया रखा हुआ है और एक यहाँ पर ये एरिया रखा हुआ है। ओके, तो देखिए तीन एरिया है यहाँ पर। तो अब ये जो एरिया है, देखिए अगर इस एरिया के फ्लक्स की हम बात करें तो इसमें से कितनी लाइंस गुजर रही है, इसमें से तीन लाइन गुजर रही है तो इसका फ्लक्स थ्री हो गया। इसमें से कितनी लाइन गुजर रही है, वन टू थ्री फोर फाइव, तो इसका फ्लक्स फाइव हो गया। इसमें से कितनी लाइन्स गुजर रही है, one two three four five six seven, तो इसका फ्लक्स हो गया सेवन। इसका मतलब क्या है कि फ्लक्स जो है वो डिपेंड करता है कि आपका एरिया कितना है, ठीक है, फ्लक्स डिपेंड्स अपॉन एरिया। तो जो हमारा फ्लक्स होता है, ठीक है, वो किस पर डिपेंड करता है, वो एरिया के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका सरफेस एरिया कितना है, ठीक है। तो यहाँ पर सरफेस एरिया जो है, यही हम सरफेस एरिया लेके चल रहे हैं, ये वाला जो कि काफ़ी स्मॉल है डीएस। तो किस पर डिपेंड करता है ये, आपका जो सरफेस एरिया है वो आ, कितना स्मॉल है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है, ठीक है। So also depend upon surface area. So आपका फ्लक्स दो चीज़ों के ऊपर डिपेंड कर गया, ठीक है। अब देखिए तीसरी क्या है यहाँ पर, ये जो सरफेस एरिया है ये साथ में डिपेंड करता है कोस थीटा के ऊपर, ठीक है। कोस थीटा, यहाँ पर जो थीटा है वो आपका जो Area Vector है और जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इन दोनों के बीच का एंगल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि आपका जो फ्लक्स है डी फाई है वो प्रोपोर्शनल होता है ई डेल एस के, ठीक है, वो प्रोपोर्शनल होता है ई डेल एस के और साथ में यहाँ पर कोस थीटा भी, ठीक है। और यहाँ पर इस तरीके से जो आपका Electric Flux है वो यहाँ पर हो जाएगा E del S cos theta, ठीक है। तो ये आपका जो Electric Flux है उसका फॉर्मूला आ गया, जहां पर जो डेल एस है वो क्या है, वो बहुत ही स्मॉल एरिया हमने कंसिडर किया हुआ है। तो अगर आपके पास बहुत ही स्मॉल एरिया है, ये एरिया है दैट इज डेल एस, ठीक है, तो ये आपका स्मॉल एरिया है और ये इसमें से कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस यहाँ पर पास हो रही है, ठीक है। तो ई जो है वो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है, डी एस आपका ये स्मॉल एरिया हो गया और यहाँ पर ये यूनिट वेक्टर हो गया दैट इज एन, ठीक है। तो ये जो यूनिट वेक्टर है और जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इनके बीच का जो एंगल होता है ये एंगल हो गया थीटा, ठीक है, दिस एंगल इज थीटा। तो इस एरिया में से जितना फ्लक्स पास होगा उसको हम किस तरीके से निकाल सकते हैं, इस तरीके से निकाल सकते हैं कि जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, वो जो आपकी यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी वैल्यू को पुट किया यहाँ पर, जो आपका सरफेस एरिया है, ठीक है, जिस एरिया में से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास हो रही है उस एरिया, उसका एरिया निकाल लिया, ठीक है, जो कि डेल एस है यहाँ पर, ठीक है, ये एरिया कितना है, डेल एस लेके चल रहे हैं यहाँ पर हम, जो कि डेल एस है, और जो एंगल है यहाँ पर, ठीक है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ई और जो आपका Area Vector है, यूनिट वेक्टर है, इनके बीच का जो एंगल है that is cos theta, that is cos theta. तो अगर ये आपको पता है तो यहाँ से आप क्या निकाल सकते हो, यहाँ से आप फ्लक्स निकाल सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपके पास फ्लक्स का फॉर्मूला मिल जाता है और इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं E dot D S, E dot del S, sorry E dot del S. तो इलेक्ट्रिक फील्ड और Area Vector, यहाँ पर डेल एस क्या हो गया, Area Vector, ई हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इलेक्ट्रिक फील्ड और Area Vector का डॉट प्रोडक्ट होता है आपका फ्लक्स, ठीक है। अब डॉट प्रोडक्ट है तो सिंपल बात है, ये कैसी क्वांटिटी है, ये एक स्केलर क्वांटिटी है, so this is a scalar quantity, ठीक है। अब देखिए ये जो फ्लक्स हमने निकाला है यहाँ पर, तो इसमें हमने क्या किया है, हमने ये जो सरफेस एरिया है उसको बताया कि काफ़ी स्मॉल सरफेस एरिया है। तो अगर आपकी काफ़ी बड़ी सरफेस है, ठीक है, ये बड़ी सरफेस है और इसमें से आपने स्मॉल स्मॉल सरफेस कंसिडर कर रखी है, ठीक है, तो ये जैसे आपने स्मॉल सरफेस इसमें से कंसिडर कर रखी है, ठीक है, ये सरफेस भी डेल एस है, ये सरफेस डेल एस, ये सरफेस डेल एस, ये सरफेस डेल एस, और जो इनमें से लाइंस यहाँ पर पास हो रही है, ठीक है, तो आपने एक सरफेस का यहाँ पर फ्लक्स निकाल लिया जो कि कितना हुआ, डी फाइव हुआ, डेल फाइव हो गया, ठीक है। सिमिलरली आप इसका भी फ्लक्स निकाल लोगे, इसका भी फ्लक्स, इसका भी फ्लक्स, इसका भी फ्लक्स और इसका भी फ्लक्स, और आप सभी को ऐड कर दोगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका टोटल फ्लक्स है उसको हम क्या लिख सकते हैं, जो आपका टोटल फ्लक्स हो जाएगा, सपोज इस पूरे सरफेस एरिया का फ्लक्स आपका हो जाएगा फाइव, तो ये जो आपका टोटल फ्लक्स है दैट इज फाइव, वो किसके बराबर होगा, वो बराबर होगा summation E dot D S, summation E dot D S, कि आपने समेशन कर दिया है, जो जितने भी यहाँ पर जो फ्लक्स है हमारे छोटे छोटे फ्लक्स, उन सभी को आपने ऐड कर दिया, उनका एडिशन कर दिया और वहां पर आपको टोटल फ्लक्स मिल गया, ठीक है। So that is total flux phi.
ओके, अच्छा, अब, अब ये जो एरिया है यहाँ पर जो सरफेस एरिया, अगर हम उनको बहुत ही स्मॉल कर दें, ठीक है, इनफाइनाइटली स्मॉल कर दें, जैसे ये सरफेस एरिया है इसको आप इनफाइनाइटली स्मॉल पार्ट में डिवाइड कर दो, ठीक है, ये तो इनफाइनाइटली स्मॉल नहीं है लेकिन फिर भी आप और भी इनफाइनाइटली स्मॉल अगर इनके सरफेस एरिया इनमें डिवाइड कर दो, ठीक है, तो क्या होगा, यहाँ पर हमने इनको बहुत सारे इनफाइनाइटली स्मॉल सरफेस एरिया में डिवाइड कर दिया और एक सरफेस एरिया यहाँ पर मान लिया ds है, ठीक है, तो उस केस में हम, हमारा जो समेशन है, ये डेल एस है, सॉरी, उस केस में जो हमारा समेशन है वो क्या हो जाएगा, ये समेशन जो है वो चेंज होके बन जाएगा इंटीग्रल ई डॉट डी एस, ठीक है, where D S is infinitely small area element, तो ई डॉट डी एस ये हमारे पास इसका एक थर्ड फॉर्मूला हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपके पास जो है Electric Flux के फॉर्मूलाज हो जाते हैं। सो Electric Flux क्या हो गया, it is the number of electric field line passing through an area. किसी एरिया में से जितनी फील्ड लाइंस पास हो रही है उसको हम कहते हैं Electric Flux. फिर मैथमेटिकली इसको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, जैसे del S E dot D S, ठीक है, फिर डॉट प्रोडक्ट को सोल्व करेंगे ई डेल एस कोस थीटा, ठीक है, या फिर इंटीग्रल की फॉर्म में हम फ्लक्स को लिखेंगे यहाँ पर कि हमारा जो फ्लक्स है that is close integral E dot D S, ठीक है। अच्छा, इसके बाद it is a scalar quantity, ये जो फ्लक्स है हमारा स्केलर क्वांटिटी होता है। इसके अगर हम एसआई यूनिट निकालना चाहें तो एसआई यूनिट निकाल सकते हैं। सो आपका जो फ्लक्स है वो किसके बराबर है, फ्लक्स जो इलेक्ट्रिक फील्ड है और जो आपका एरिया है उसके बराबर है, यहाँ पर दोनों का डॉट प्रोडक्ट है। अब जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी जो एसआई यूनिट होती है वो होती है न्यूटन पर कूलम, न्यूटन पर कूलम, और सरफेस की यूनिट होती है सरफेस एरिया की मीटर स्क्वायर। तो इसकी यूनिट क्या हो गई, newton metre square coulomb minus one. तो ये इसकी एसआई यूनिट होगी जो कि बराबर होती है वोल्ट मीटर के, ठीक है, वोल्ट मीटर या फिर ये, ये जो है इसकी एसआई यूनिट होती है। So this is SI unit. इसके बाद डायमेंशनल फॉर्मूला की बात करें तो देखिए सबसे पहले न्यूटन, न्यूटन फोर्स है, फोर्स का डायमेंशन फॉर्मूला क्या हो गया, M L T minus two. अच्छा, इसके बाद मीटर स्क्वायर, तो मीटर स्क्वायर का क्या हो जाएगा, मीटर लेंथ है, सो लेंथ और इसका स्क्वायर, और कूलम हो गया चार्ज, तो चार्ज का होता है ए टी और इसकी पावर कितनी है माइनस वन। इसको आप सोल्व कर लीजिए, इसको आपको डायमेंशनल फॉर्मूला मिल जाएगा। सो एम एल की पावर यहाँ पर वन है, यहाँ पर टू है, सो एल की पावर थ्री, फिर टी की पावर यहाँ पर माइनस टू है, यहाँ पर माइनस वन है, so T minus three and A minus one. तो ये जो है ये इसका डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया M L three T minus three A minus one. Okay, so dimensional formula यहाँ पर हमारा हो गया M L three T minus three A minus one और इसकी एसआई यूनिट हो जाएगी newton metre square per coulomb. इसके बाद जो हमारा फ्लक्स है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, it could be positive, negative और जीरो, ठीक है। फ्लक्स हमारा पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है या जीरो हो सकता है, डिपेंडिंग ऑन कि आपका जो थीटा है वो कैसा है। तो अगर आपका जो थीटा है, जो एंगल है, अगर वो 90 से कम है, ये जो आपका एंगल है सपोज जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है ये कैसा है, 90 से कम है ये एंगल, तो अगर ये आपका एंगल 90 डिग्री से कम है तो उस केस में क्या है, आपका जो फ्लक्स है वो पॉजिटिव होगा।
अगर ये जो आपका एंगल है थीटा, अगर ये 90 डिग्री हो जाता है, मतलब अगर इसको आप इस तरीके से रखोगे, 90 डिग्री पे रखोगे, ठीक है, तो उस केस में आपका जो फ्लक्स है वो जीरो हो जाएगा। और अगर ये 90 डिग्री से ज़्यादा होता है तो उस केस में आपका जो फ्लक्स है वो नेगेटिव हो जाएगा। ठीक है, देखिए इस तरह से कि भाई आपका जो फ्लक्स है यहाँ पर, ठीक है, ये आपका एरिया है, तो ये आपका एरिया है, तो यहाँ पर ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स इसमें से पास हो रही है, तो यहाँ पर जो आ, ये आपका Area Vector हो गया सरफेस के परपेंडिकुलर, ये आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, दोनों के बीच में एंगल, तो ये भी एंगल कितना है, ये एंगल यहाँ पर theta is less than 90 degree. तो थीटा अगर 90 डिग्री से कम है तो इस केस में जो आपका फ्लक्स है वो क्या होगा, तो आपका जो फ्लक्स है that will be positive, तो यहाँ पर फ्लक्स पॉजिटिव होगा। फिर अगर कि भाई आपका जो एरिया है वो इस तरह से रखा हुआ है और जो आपकी फील्ड लाइन्स है वो ऐसे पास हो रही है इस तरीके से, ठीक है, तो यहाँ पर आपका यूनिट वेक्टर होगा सरफेस के परपेंडिकुलर, तो ये सपोज आपका यूनिट वेक्टर है, यहाँ पर ये आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड है ई, और दोनों के बीच में एंगल कितना हो गया 90 degree, so theta is 90 degree, तो उस केस में आपका फ्लक्स कितना हो जाएगा, फ्लक्स विल बी जीरो। ठीक है, इसी तरीके से अगर ये आपका एंगल जो है ये यहाँ पर चेंज हो जाएगा, इसको आप ऐसे रोटेट कराओगे, ठीक है, भाई आपका जो Area Vector है वो कुछ इस तरह से है कि आपका Area Vector इधर है, ठीक है, और इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ से ऐसे पास हो रही है, तो ये आपका Area Vector जो है इसकी डायरेक्शन इधर है और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इधर है, तो यहाँ पर थीटा कितना हो गया, 90 डिग्री हो गया। तो 90 डिग्री हो गया, इसका मतलब क्या है, 90 डिग्री हो गया, इसका मतलब यहाँ पर है कि आपका फ्लक्स जो है वो कितना हो जाएगा, वो ई टी एस कोस 90 होता है, ठीक है, सॉरी कोस यहाँ पर एंगल हो गया 180 डिग्री, इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में और यूनिट वेक्टर इस डायरेक्शन में, एंगल कितना हो गया 180 डिग्री का एंगल हो गया यहाँ पर। तो इस केस में कोस 180 हो जाएगा माइनस वन, तो आपका फ्लक्स हो जाएगा माइनस ई डी एस। तो यहाँ पर फ्लक्स कैसा आ गया, यहाँ पर आपका फ्लक्स आ गया नेगेटिव। ठीक है, सो आपका जो फ्लक्स है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। ठीक है, ये डिपेंड करेगा कि आपका जो एंगल है यूनिट वेक्टर, ठीक है, या आपका जो Area Vector है और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में जो एंगल है वो कितना है, ठीक है, 90 से कम है, 90 से ज़्यादा है या फिर 90 डिग्री है। ओके, तो इस तरीके से ये बेसिकली Electric Flux का कॉन्सेप्ट होता है कि कोई भी अगर आपको आपके पास एक सरफेस है, ठीक है, चाहे वो स्पेरिकल है, सिलेंड्रिकल है, किसी भी टाइप की सरफेस है, तो उसमें आप छोटे से एरिया को कंसिडर करो, उसका फ्लक्स निकालो, दूसरे का फ्लक्स निकालो, इसी तरीके से आप टोटल पूरी सरफेस का यहाँ पर फ्लक्स निकालो और सभी को आप ऐड कर दो, और ऐड करके आपको क्या मिल जाएगा, आपको टोटल फ्लक्स यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा Electric Flux.